Hey hello everyone, hope you are doing well. तो कैसे चल रहे हैं ray optics की रिवीजन? हम लोगों ने काफ़ी सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिया और मोस्ट इम्पॉर्टेंट वे काफ़ी सारे क्वेश्चंस हमने प्रैक्टिस किए हैं ray optics पे बेस्ड। और आज भी हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन ही करेंगे। हमारा प्राइम मोटिव होता है कि कितना वैरायटी ऑफ क्वेश्चन हम लोग कर सकें जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट हो। तो हमारा जो आज का पूरा सीन है वो जो हमारा lens मेकर्स फॉर्मूला पढ़ा था और एक और कॉन्सेप्ट पढ़ा था lens फॉर्मूला। तो lens फॉर्मूला पे कुछ खासा सवाल हमने किया नहीं था, तो आज हम लोग lens फॉर्मूला को थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे और साथ में ये भी देखेंगे कि जो lens अगर उसके एक सरफेस को हम अगर सिल्वरिंग कर दें, उस पर थोड़ा सा कुछ पेंटिंग वेंटिंग कर दें, मतलब लाइट को वहाँ से ब्लॉक कर दे बाहर जाने के लिए, तो lens भी मेरा मिरर की तरह बिहेव करना शुरू कर देगा। और उस केस में हम कैसे उस सिचुएशन को हैंडल करते हैं, उसमें कैसे हम इमेज का जो पोजीशन होता है उसको लोकेट कर पाते हैं, ये चीज़ ज़रा देखते हैं। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं और देखते हैं क्या क्या पॉइंट है हमारा यहाँ पे। सबसे पहला क्वेश्चन मेरे सामने एक ये है कि a beam of light converges to a point P, a lens is placed in the path of the convergent beam 12 centimeter from P. At what point does the beam converges if the lens is convex lens of focal length 20 and concave lens of focal length 16 centimeter? बहुत बेहतरीन सवाल है। सबसे पहला इसको कॉन्केव अज्यूम करते हुए हम इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे जो मेरा lens दिया है उसके सामने में कोई फ्रंट में कोई भी ऑब्जेक्ट मेरा नहीं रखा हुआ, डायरेक्टली कोई ऑब्जेक्ट इस जगह पे नहीं प्लेस किया गया है। तो हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है उसका क्या हम लोग यूज कर सकते हैं, इस बात को चलिए जरा जानते हैं। सबसे पहले कि मेरे पास जो lens दिया हुआ है ये lens कैसा है, this lens is a convex lens. सबसे फर्स्ट पार्ट में जो lens है ये कैसा है, ये कॉन्वेक्स lens दिया हुआ है। ये जो कॉन्वेक्स lens है इसमें लाइट रे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आके कन्वर्ज कर रहा है, मतलब सामने में आ कहां से रहा है ये बात मुझे नहीं पता है। We have no idea कि लाइट रे यहाँ पे जो आ रहा है ये लाइट रे कहां से आ रहा है, लेकिन इस पॉइंट पे जाके कन्वर्ज कर रहा है, मतलब ये जो पॉइंट होता है ना ये इसके लिए काम कर जाएगा, वर्चुअल ऑब्जेक्ट का काम कर जाएगा। ध्यान रखिएगा, this will act as a virtual object for this convex lens, जिसकी दूरी दी हुई है कितनी, ये दूरी दी हुई है 12 सेंटीमीटर दिया है और साथ में दिया है, आप बोला है यहाँ पे जो कॉन्वेक्स lens है जिसका फोकल लेंथ कितना लेना है 20 सेंटीमीटर, और हम सब जानते हैं कि जो कॉन्वेक्स है इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है और lens फॉर्मूला एक ही होता है 1 by V minus 1 by U equals to कितना होता है 1 बाई एफ। भी कहाँ बन रहा है इमेज मुझे मालूम नहीं, 1 बाई you कितना दिया है, यू इसका +12 हो जाएगा क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर के राइट साइड में ना लाइट के डायरेक्शन में मेजर हो रहा है, लेफ्ट साइड में होता है तो नेगेटिव लेते हैं, अगर इधर होता है तो नेगेटिव लेते हैं, इधर साइड में है तो पॉजिटिव लेंगे। तो 1 by V minus 1 by U positive हो गया और एफ का वैल्यू भी यहाँ पे पॉजिटिव दिया है और फोकल लेंथ तो यहाँ पे अपना 20 है ऑलरेडी मुझे पता है। तो 1 बाई we का वैल्यू हो जाएगा 1 बाई 20 हो जाएगा, प्लस में 1 बाई 12 हो जाएगा।
अगर अपन यहाँ पे इसका LCM ले ले, डायरेक्टली करते हैं, 12 प्लस कितना हो जाएगा 20, नीचे हो जाएगा 12 इंटू कितना हो जाएगा 20, मतलब ये हो जाएगा 32 हो जाएगा divided by 12 into 20। Basic logic इसमें यह था कि जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u था वो अपना पॉजिटिव था, राइट साइड में था, यानी कि u का वैल्यू लेना था प्लस 12 सेंटीमीटर और formula 1 by v minus 1 by equals to 1 by f। तो ये बेसिक है। फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, ये भी इंफॉर्मेशन आपको मालूम होना चाहिए था। तब जब यहाँ से कैलकुलेट कर देंगे तो कितना आ जाएगा मेरा v का जो वैल्यू आ जाएगा ये आ जाएगा 12 इंटू 20 इंटू 12 बाई कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा। 4 से हो गया 3 टाइम्स और 4 से कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा। फिर 4 से करेंगे 20 तो 5 टाइम्स होगा, 4 से 2 टाइम्स तो 15/2 के आसपास ये आ गया, मतलब सॉल्व करके कुछ 7.5 सेंटीमीटर मेरा ये जो वैल्यू है ये आ जा रहा है। तो ये जो लोकेशन है जहाँ पे इमेज बन रहा है हमने काफ़ी आसानी से फाइंड कर लिया। इसी में इन्होंने सेकेंड पार्ट में सवाल में बोले कि अगर कॉन्केव lens हम यूज करें, अगर हम lens यूज करें कैसा, अगर हम lens करें कॉन्केव, अगर तो कॉन्केव वाले में बोला है कि लाइट रे क्या कर रहा हो, अगर ये lens नहीं होता तो ये जाके इस पॉइंट पे कन्वर्ज करता जिसकी दूरी lens से कितनी हो जाती, lens से दूरी हो जाती फोकल लेंथ जो इसका पता है हमको। और ये जो लाइट है अगर lens नहीं होता तो कन्वर्ज करता पूरे के पूरे 12 सेंटीमीटर पे जाके कन्वर्ज हो जाता। तो इसमें भी इंफॉर्मेशन पता है कि फोकल लेंथ अगर कॉन्केव दिया है तो निगेटिव हो जाएगा, माइनस में 16 सेंटीमीटर होगा, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस राइट की तरफ है तो प्लस मिलेंगे 12 सेंटीमीटर। फॉर्मूला यूज करेंगे 1 बाई we, क्योंकि lens है तो 1 बाई you negative होता है, 1 by v minus 1 by u। V का वैल्यू मुझे पता करना है, u का वैल्यू पॉजिटिव दिया है लेकिन इस दफा फोकल लेंथ मेरा निगेटिव दिया है, तो फॉर्मूला लिखेंगे 1 बाई we और राइट साइड जाएगा तो 1/12 हो जाएगा, माइनस 1/16। 12 और 16 तो LCM इसका 48 ले सकते हैं, 12 से 4 टाइम्स 16 से 3 टाइम्स हो जाएगा, यानी कि 1/48 हो जाएगा। तब देख सकते हो कि इमेज डिस्टेंस का वैल्यू इसका कितना आ जा रहा है, 48 सेंटीमीटर आ जा रहा है। तो इसमें जो हमारा राइट साइड में आ गया पॉजिटिव यहाँ पे बन जा रहा है, ठीक है। जो इमेज डिस्टेंस है पॉजिटिव है, इस बात को डिनोट करता है कि जो गिवन lens है वो इमेज फॉर्मेशन कर रहा है, और इमेज किधर फॉर्म हो रहा है, तो इमेज फॉर्म हो रहा है यहाँ पे राइट साइड में, जो मेरा ऑब्जेक्ट रखा है उसके ठीक दूसरे साइड में राइट साइड ही चला गया और वहां पे इमेज का फॉर्मेशन हो जा रहा है। अब बेसिक लॉजिक क्या है, इक्वेशन लगाना है, उसे सॉल्व करना है। चलिए आगे देखते हैं, कुछ और सवाल है यहाँ पे जिससे थोड़ा और एक्सप्लोर करेंगे, हम फॉर्मूला को थोड़ा रिलेट कर पाएंगे। यहाँ पे दिया है कॉम्बिनेशन ऑफ lens दिया हुआ है, फाइनल इमेज फॉर्म करना है। दरअसल में यहाँ पे जो इमेज फॉर्मेशन हो रहा है ना, ये दो प्रोसेस में हो रहा है। सबसे पहले फर्स्ट lens है ये इमेज फॉर्म करेगा और उसके बाद जो सेकंड lens है, इस lens को अगर हम L1 बोलते हैं और इस lens को अगर हम L2 बोलते हैं, तो सबसे पहले पहला lens है इमेज फॉर्म करेगा। अगर L1 के लिए बात करेंगे हम तो L1 lens जो मेरा दिया है इसके लिए ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड में रखा है तो ये डिस्टेंस तो निगेटिव लिखेंगे, माइनस में 15 सेंटीमीटर।
फोकल लेंथ कॉन्वेक्स दिया है तो ये तो पॉजिटिव हो जाएगा 10 सेंटीमीटर, और ये फॉर्मूला यूज करना है 1 by v minus 1 by u बराबर कितना होता है 1 बाई एफ होता है। V मुझे पता करना है और u का वैल्यू मेरे को ऑलरेडी मालूम है -15 and this is equals to 1 by f 10 हो जाएगा, तो माइनस माइनस प्लस हो गया और राइट साइड हो जाएगा 1 बाई 10 माइनस कितना है 1 बाई 15 दिया है। LCM अगर इसका ले लिया जाए तो 30 सुटेबल हो जाएगा, 10 से 3 टाइम्स 15 से 2 टाइम्स, यानी कि 1 बाई हो गया 30। तो इमेज डिस्टेंस जो पहले केस में आ गया है कितना आ जा रहा है मेरा 30 सेंटीमीटर इमेज का यहाँ पे लोकेशन आ रहा है, पहले वाले lens के राइट साइड में 30 सेंटीमीटर पे इमेज यहाँ पे फॉर्म करेगा। अब जरा देखेंगे यहाँ पे, तो इससे 30 सेंटीमीटर पे इमेज बन गया। इसमें फर्स्ट इमेज का जो लोकेशन हो रहा है, the position of first image is at a distance of 30 centimetre. अब इनके बीच में 25 सेंटीमीटर है तो ये डिस्टेंस कितना हो गया 5 सेंटीमीटर हो गया ना। तो क्या ये पहले जो इमेज फॉर्म हुआ, फर्स्ट इमेज जो यहाँ से फॉर्म हुआ, ये इमेज ये सब लाइट रे जा रहा होगा और यहाँ से जो हमारा डाइवर्जिंग lens है इससे जाके इसमें मिलने की कोशिश कर रहा होगा, और जब ये मिलने की कोशिश कर रहा होगा यहाँ पे, तो ये जो दूसरा कॉन्केव lens इसको फर्दर डाइवर्ज कर देगा और इसका इमेज कहीं यहाँ पे ये लोकेट कर देगा। ये मेरा फाइनल इमेज डिस्टेंस यहाँ से होगा। तो ये कैलकुलेट कैसे होगा इसे जरा समझना है। देखो इसे कैलकुलेट करना बहुत आसान है। अब बात करना है L2 के लिए, बात करना है सेकेंड lens के लिए। देखोगे तो ये lens से जो ऑब्जेक्ट है वो कितना है 5 सेंटीमीटर की दूरी पे है और राइट साइड में है तो पॉजिटिव लेंगे। V का वैल्यू नोन नहीं है और फोकल लेंथ क्योंकि कॉन्केव lens है तो ये निगेटिव में लेना पड़ेगा -10 सेंटीमीटर। इसके बाद इक्वेशन होगा 1 by v minus 1 by u and that is equals to 1 by f होगा। So it's 1 by v minus 1 by u कितने दूरी पे है, v इसका पॉजिटिव है, राइट साइड में देख रहे हैं तो इमेज डिस्टेंस कितना है प्लस में लिखेंगे ना 5 सेंटीमीटर दूसरे वाले lens के लिए, लेफ्ट में होता है तो नेगेटिव लिखते हैं, and this is equals to 1 by f और फोकल लेंथ निगेटिव हो जाएगा -1 बाई 10। तो 1 बाई we का वैल्यू आ गया 1 बाई 5 माइनस 1 बाई 10, यानी कि ये वैल्यू आ जाएगा 1 बाई 10 आ जाएगा। ओके, ये वैल्यू कितना हो गया 1 बाई 10, यानी कि जो इमेज बनता है मेरा सेकंड वाले lens से 10 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे बनता है और किधर बनता है राइट साइड में फॉर्म हो जाता है। तो जो इमेज का लोकेशन हुआ with respect to the second lens वो कितना हो जा रहा है, ये पोजीशन हो जा रहा है मेरा 10 centimetre right side the second lens, जो सेकेंड lens है उसके ठीक राइट साइड में इमेज का फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो बहुत आसान सवाल था, बेसिक क्वेश्चन लगाया हमने, ये सॉल्व हो गया। अगला सवाल एक और बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है जिसमें कहा गया है कि figure shows two converging lens, incident rays are parallel to the principal axis, what should be the value of d so that final rays is also parallel. मतलब बोला कि जो यहाँ से lens लाइट रे जा रहा है वो कैसा हो, ये ऐसा पैरेलल होना चाहिए। इतनी बात तो आपको मालूम है कि लाइट रे lens से जब निकलता है वो पैरेलल तभी होता है जब इसके फोकस से लाइट रे आ रहा हो।
कोई भी जो lens है, lens के फोकस से जब लाइट आता है तभी तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होता है। ये तो हमने इसके बेसिक डेफिनेशन में पढ़ा कि lens में दो तरह का फोकस होता है, एक होता है ऐसा ऑब्जेक्ट पॉइंट जिसके लिए लाइट रे पैरेलल हो जाता है, और दूसरा होता है एक ऐसा पॉइंट जिसके लिए कोई भी पैरेलल लाइट रे आता है वो इससे रिफ्रैक्ट होने के बाद इस पॉइंट पे आके मिल जाता है। ये दो सिचुएशन होता है। तो अब ये सी बात है कि ये जो पहला लाइट रे आ रहा है ये भी कहाँ जाके मिलेगा, अपने फोकस पे जाके यहाँ पे टकराएगा प्रिंसिपल एक्सिस को, और यही पॉइंट दूसरे वाले lens का क्या होना चाहिए, फोकस होना चाहिए। अगर ये फोकस होगा तो यही लाइट रे से पास करने के बाद पैरेलल हो गया, मतलब ये जो डिस्टेंस होगा फर्स्ट लाइट में तो जाके जहाँ पे हिट किया हो तो उसके फोकल लेंथ के बराबर है, और सेकंड के भी वो पॉइंट अगर फोकस पे होगा तभी तो वहां से निकलने वाला लाइट रिफ्रैक्शन होने के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा। यानी कि दोनों के बीच का जो सेपरेशन हो जाएगा वो दरअसल में दोनों के फोकल लेंथ का सम हो जाएगा। फोकल लेंथ एक का 10 दिया है, दूसरे का फोकल लेंथ 20 दिया है, 20 और 10 जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा, 30 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो आंसर is 30 centimetre. Answer कितना आ गया, 30 सेंटीमीटर हो गया। क्या, I hope you understood this, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। मूविंग अहेड, नेक्स्ट पॉइंट है, ये कहता है कि find the position of final image, find the position of final image formed. इस केस में बताना बहुत ही मजेदार सा और काफी बेहतरीन सा ये क्वेश्चन दिया हुआ है। इसमें lens है और एक मिरर है, इस दोनों के कॉम्बिनेशन की चर्चा की जा रही है। फाइनल इमेज मेरे को चाहिए, तो इसमें करना क्या है कि आपको देखना पड़ेगा कि जैसे पहला lens हुआ इससे रिफ्रैक्शन होगा, फिर मिरर से रिफ्रैक्शन होगा, और फिर मिरर से रिफ्रैक्ट होने के बाद लाइट कहाँ से टकराएगा, lens से, और पार होकर चला जाएगा। तो यहाँ पे जो रिफ्रैक्शन का पूरा का पूरा सीन हो रहा है, पूरा का पूरा जो रिफ्रैक्शन हो रहा है, इसमें जब आप देखोगे तो तीन बार हो रहा है सारा कुछ, दो बार रिफ्रैक्शन होगा और एक बार रिफ्लेक्शन होगा। कैसे होगा इस बात को स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले केस में आपके पास क्या दिया हुआ है, सबसे पहले केस में आपके पास दिया हुआ है कॉन्वेक्स lens दिया हुआ है, you are having a convex lens. अब इसमें क्या है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा हमने ओ, ये ऑब्जेक्ट की दूरी कितनी दी हुई है, इस ऑब्जेक्ट की दूरी मेरे को पता है 15 सेंटीमीटर यहाँ पे गिवन है। फोकल लेंथ एफ कितना दिया है, फोकल लेंथ का वैल्यू दिया है 10 सेंटीमीटर गिवन है, the value of focal length is 10 centimetre. अब यहाँ पे एक और छोटा सा पॉइंट हो जा रहा है, कॉन्वेक्स है, इसका फोकल लेंथ मेरे को पता है 10, तो पहले इसके इमेज का पोजीशन तो निकाल सकते हो ना। क्या यूज करोगे, 1 by v minus 1 by u equals to हो जाता है 1 by f। 1 by v मेरे को पता नहीं, माइनस 1 बाई you कितने दूरी पे है, 15 सेंटीमीटर है, लेफ्ट साइड है तो निगेटिव कंसीडर करेंगे, that is equals to 1 by f यानी कि 1 बाई 10। तो आप लिखोगे 1 बाई we plus में कितना हो जाएगा, 1 बाई 15 हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा, 1 बाई 10 होगा ना। तो 1 बाई we का वैल्यू हो जाएगा 1 बाई 10 माइनस 1 बाई 15 बराबर कितना हो जाएगा, एलसीएम लोगे तो 30 हो जाएगा, 3 टाइम्स होगा 2 हो जाएगा, यानी कि 3 माइनस 2 हो जाएगा 1 बाई 30। तो वैल्यू ऑफ इमेज डिस्टेंस कितना आ गया पहले केस में 30 सेंटीमीटर। मतलब पहला lens मेरा जो इमेज फॉर्म करेगा वो कितनी दूरी पे करेगा, 30 सेंटीमीटर। तो लेट्स से एक स्ट्रेट लाइन हम यहाँ बना देते हैं और इमेज का लोकेशन यहाँ पे लोकेट कर देते हैं। जो दूरी कितनी दी हुई है, ये I1 image बनता है और इस पहले वाले lens से ये दूरी कितना दिया है, ये दूरी दिया है 30 सेंटीमीटर दिया हुआ। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब क्या होता है कि ये जो इमेज होता है ये इस मिरर के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगा और मिरर से इस इमेज की दूरी कितनी दी हुई है, ये है 15 सेंटीमीटर दी हुई है। This distance is 15 centimetre. जो हमारा I1 दिया है वो मिरर से 15 सेंटीमीटर की दूरी पे है, 45 30 चला गया तो 15 हो गया। अब जो नेक्स्ट रिफ्रैक्शन होगा वो किस कहां से होगा, अगला रिफ्रैक्शन मेरा हो जाएगा मिरर से हो जाएगा। Next refraction takes place from mirror. तो मिरर के लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस अगेन जब बात किया तो लेफ्ट साइड हो गया, तो ये हो गया -15 सेंटीमीटर। अब क्योंकि दिया हुआ कॉन्केव है तो इसका फोकल लेंथ तो नेगेटिव होता है, वेल नोन फैक्ट है, तो हो गया -10 सेंटीमीटर। और मिरर फॉर्मूला भी नोन है आपको, 1 बाई we plus 1 by you बराबर कितना होता है, 1 बाई एफ होता है। तो 1 बाई we मेरे को मालूम नहीं है, यू का वैल्यू दिया है -15 और एफ का वैल्यू दिया है -10। तो यहाँ से 1 बाई we बराबर कितना दिया है, 1 बाई 15 है, माइनस 1 बाई 10 दिया है। तो इसका एलसीएम कितना ले लोगे, 30 ले लोगे। इसका एलसीएम कितना हो जाएगा 30, तो 15 से 2 टाइम्स और 10 से हो जाएगा 3 टाइम्स। तो यानी कि v का वैल्यू कितना आ गया यहाँ पे -30 सेंटीमीटर। मतलब जो यहाँ पे मिरर था वो रिफ्लेक्शन करने के बाद जो इसका इमेज बनाया वो मिरर से कितनी दूरी पे बना दिया, ये मिरर से पूरे के पूरे 30 सेंटीमीटर की दूरी पे इसका दूसरा इमेज बन गया, जिस इमेज को क्या बोलते हैं हम लोग, I2 बोलेंगे। ठीक है, अब फिर से क्या होगा कि ये जो lens है देखा कि अच्छा यहाँ पे एक और आ गया कुछ, इसका भी चलो इमेज बनाते हैं। तो अब lens की बात करो, lens की बात करेंगे तो lens में क्या होगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहां से 30 चला गया, टोटल 45 है, तो ये दूरी कितना बचेगा, 45 में से 30 घटा दोगे तो 15 सेंटीमीटर होगा क्या? This distance is 15 centimetre. अगर ये 15 है तो lens के लिए फॉर्मूला हो गया 1 बाई we minus 1 by you बराबर कितना है, 1 बाई एफ हो जाएगा। 1 बाई we पता नहीं है, 1 बाई you. अब ध्यान से देखो, ये लाइट रे यहाँ से चल के ना आएगा, lens पे ऐसा इंसिडेंट करेगा और डिस्टेंस मेजर अपोजिट में करते रहे, तो यानी कि u का वैल्यू भी निगेटिव लेना पड़ेगा, -1/15, और फोकल लेंथ इसका पॉजिटिव ही होता है। ये लिखा हमने तो हो गया 1 बाई we minus minus हो गया प्लस 1/15, और राइट साइड गए तो कितना है 1/10 दिया है, तो 1 बाई we जो है ये दिया है 1/10 माइनस 1/15। अगेन इसका एलसीएम कितना है मेरा 30 है, 10 से हो गया 3 टाइम्स, 15 से हो गया 2 टाइम्स, तो v का वैल्यू क्या आ रहा है मेरा 30 सेंटीमीटर यहाँ पे जो इमेज बन रहा है वो आ रहा है। यानी कि फाइनली इमेज जो lens है इसके लेफ्ट साइड में, फाइनली इमेज lens के लेफ्ट साइड में बन जा रहा है, और ये दूरी कितनी दी हुई है 30 सेंटीमीटर। मतलब है ना कि ये क्वेश्चन को अगर आप सही से कर लिया ना आपने, तो जो साइन कन्वेंशन का जो पूरा का पूरा सीन है वो एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा, इसमें किसी तरह का कभी भी कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। इतना मतलब बेहतरीन सवाल का एक कलेक्शन था। तो उम्मीद करते हैं बात आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसको एक बार फिर से देख लेना अच्छे से, सो that जो पूरा का पूरा साइन कन्वेंशन या कैलकुलेशन है या lens फार्मूला मिरर फार्मूला है, इसका यूज बेटर अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे डेवलप हो जाएगा। अब बात करना है यहाँ पे power of lens. Power of lens के बारे में बात करना अगला पॉइंट है। जब lens है, lens को मिरर में कन्वर्ट करेंगे तो सबको डील करने के लिए हमारे पास एक ही सबसे पावरफुल इंस्ट्रूमेंट होता है, और वो क्या होता है, lens का पावर। अब ये जो पावर टर्म दिया हुआ है ये होता क्या है, कैसे इसको डील करते हैं। देखो कोई भी lens है ना, उसकी अपनी एक प्रॉपर्टी है। जैसे ये एक हमारे पास कन्वर्जिंग और एक क्या होता है, एक होता है अपने पास डाइवर्जिंग होता है ना, दो lens हमने पढ़ा है। तो अब कोई भी लाइट इससे पास करता है और कोई भी लाइट इससे पास करता है, तो उसका प्राइमरी काम क्या है, कन्वर्जिंग का प्राइमरी काम है कि लाइट को एक जगह पे कन्वर्ज कर देना। इसका प्राइमरी काम एक जगह कन्वर्ज कर देना। और वहीं पे कॉन्केव का क्या काम दिया है, यहीं पे कॉन्केव का काम दिया हुआ है लाइट को डाइवर्ज करना। इसका काम होता है लाइट को डाइवर्ज करना, और कन्वर्जिंग का काम होता है लाइट को कन्वर्ज करना। तो कोई भी जो lens दिया है ना, lens की जो एबिलिटी होती है, जो उसकी क्षमता होती है, जिसकी वजह से वो लाइट रे को कन्वर्ज या डाइवर्ज कर पाता है, इसी एबिलिटी के मेजर को हम लोग क्या बोलते हैं, पावर। सो पावर को डिफाइन करना हो तो क्या हो जाएगा, पावर ऑफ अ lens और you can say mirror, mirror भी कन्वर्ज और डाइवर्ज करता है, is the measure of is the measure of ability, is the measure of ability to converge or diverge the light rays, passing through it or coming to it। जो उस पे आएगा उसे पास करेगा, पासिंग थ्रू it, जो भी उसे पास कर रहा है, इसको कितना से वो कन्वर्ज कर सकता है और कितना से डाइवर्ज कर सकता है, इसी बात का जो मेजर होता है, इसी के बारे में जो आइडिया आपको देता है, इसी को बोलते हैं हम लोग lens या मिरर का पावर बोला करते हैं। अब देखोगे जो पावर टर्म होता है, दो के लिए बात करते हैं, एक हो जाता है हमारा होता है मिरर और एक होता है lens होता है। एक होता है मिरर और एक होता है lens. याद रखना, कन्वर्जिंग पावर जो होता है ना, इसको बोलते हैं पॉजिटिव, चाहे मिरर का हो या lens का हो। कन्वर्जिंग पावर है तो ये कैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा पॉजिटिव। और अगर डाइवर्जिंग पावर है, जैसा कि कॉन्केव lens में होता है, अगर डाइवर्जिंग पावर है तो ये क्या हो जाता है, डाइवर्जिंग पावर is negative. ये छोटी सी बात है। Converging power is positive while diverging power is negative. ये दो पॉइंट है यहाँ पे, एक है कन्वर्जिंग पावर, दूसरा क्या है, डाइवर्जिंग पावर है। तो lens की अगर हम बात करते हैं तो lens का जो पावर होता है ना, पावर ऑफ lens, ये क्या हो जाता है, 1 बाई फोकल लेंथ हो जाता है। और ये लेंथ रखना है किसमें, फोकल लेंथ रखना है मीटर में रखना है। बताओ कि जो कॉन्वेक्स lens है उसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है। अगर आप कॉन्वेक्स की बात करेंगे तो कॉन्वेक्स का एफ कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। इसका मतलब पावर भी कॉन्वेक्स lens का कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन वहीं पे अगर मेरे पास कॉन्केव lens दिया हुआ है, in case of concave lens focal length कैसा होता है, निगेटिव होता है, यानी कि पावर क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। अब आप ही बताओ कॉन्वेक्स lens क्या करता है, लाइट रे को एक जगह पे मिलाता है, कन्वर्ज करता है, एंड जो कॉन्केव होता है वो लाइट रे को क्या करता है, डाइवर्ज करता है, स्प्रेड करता है एक जगह से, मतलब अलग अलग दिशाओं में बांटता है, तो उसका पावर नेगेटिव हो जाता है। वहीं पे मिरर बात करते हैं हम, तो पावर ऑफ मिरर होता है ये हो जाता है निगेटिव, इसमें हम पहले लगा देते हैं। अब इसके पीछे ना रीजन है, जैसे कॉन्केव मिरर हो गया, अगर मेरे पास कॉन्केव मिरर दिया हुआ है तो कॉन्केव मिरर कैसा होता है, कुछ ऐसा होता है ना। अब ये जो कॉन्केव मिरर है ये लाइट रे को कन्वर्ज करता है एक जगह पे, ऐसा आता है, लाइट रे को एक पॉइंट पे मिला देता है। तो अब जब ये लाइट रे को एक जगह पे मिलाता है, यानी कि क्या हो जाएगा, इस जगह पे लाइट रे कन्वर्ज हो रहा है। जब लाइट रे कन्वर्ज हो रहा है इसका मतलब पावर पॉजिटिव है, लेकिन फोकल लेंथ तो नेगेटिव होता है। तो पावर को पॉजिटिव बनाने के लिए हमने क्या किया, इसमें पहले से माइनस लगा दिया। तो कॉन्केव जो होता है मिरर, इसका भी पावर क्या हो जाएगा आपका, पॉजिटिव होगा। वो इसलिए होगा कि ये लाइट रे को क्या करता है, कन्वर्ज करता है।
वहीं पे कॉन्वेक्स मिरर हम कंसीडर करेंगे तो कॉन्वेक्स मिरर के केस में जो भी लाइट रे आता है उसको तो ये डाइवर्स कर देता है, ऐसे बांट देता है, अलग डायरेक्शन में इसको घुमा देता है। जब अलग डायरेक्शन में लाइट को घुमा देता है, जब लाइट रे को अलग डायरेक्शन में घुमाता है तो इसका तो फोकल लेंथ कैसा है, पॉजिटिव है, लेकिन डाइवर्स करता है तो पावर क्या होना चाहिए, पावर इसका निगेटिव होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसकी एबिलिटी है लाइट को डाइवर्स करने का, कन्वर्ज करने का नहीं। तो हम इसके पावर को क्या लिखेंगे, निगेटिव। और निगेटिव बनाने के लिए सिंपली जो पावर का फॉर्मूला लिखा हमने उसमें क्या लगा देना है, निगेटिव साइन यहाँ पे पुट कर देना है। Okay, I hope you understood this particular concept. अब इसी कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और आगे देखते हैं कि और क्या पॉइंट है इस जगह में। हमारे पास होता है lens का कॉम्बिनेशन। जैसा होता है ना कि एक lens है जो मेरे काम को नहीं कर पा रहा है, हम चाहते हैं कि एक से ज़्यादा lens है उसे आपस में कांटेक्ट में रखें, तो जो कांटेक्ट में करें सो that कि हमारा जो रिक्वायर्ड फोकल लेंथ है, जितनी की हमें ज़रूरत है, वो यहाँ पे मिल जाए। तो ये काम को करने के लिए क्या करना पड़ता है, ये काम को करने के लिए हमें करना पड़ता है lens का combination. We put the lenses in contact. अब ये दो तरह का हो सकता है, lens को आपस में एकदम एक दूसरे के बहुत पास रख सकते हैं या फिर एक दूसरे से दूर रख सकते हैं। एक दूसरे के पास रख सकते हैं या एक दूसरे से दूर रख सकते हैं। और ये जब काम करते हो आप एक दूसरे के पास या एक दूसरे से दूर रखने का, तो इसमें इक्विवेलेंट मतलब सिंगल lens की तरह ये पूरा का पूरा जो सिस्टम होता है ये आपका बिहेव करना शुरू कर देता है। अब ये सिंगल lens की तरह बिहेव करना शुरू करेगा तो सिंगल lens का पावर भी होगा, सिंगल lens का फोकल लेंथ भी होगा। तो यहाँ बोलता है कि दो जब अगर कांटेक्ट में दिया है तो अगर एकदम कोई गैप नहीं इसके बीच में, तो इक्विवेलेंट जो आपका दिया होता है पावर वो दोनों का सिंपली सम हो जाता है। और इक्विवेलेंट का फोकल लेंथ होता है इंडिविजुअल के फोकल लेंथ के रेसिप्रोकल के सम के बराबर होता है इक्विवेलेंट फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल। लेकिन अगर दो के बीच में कुछ सेपरेशन दिया हुआ है तो इस केस में जो इक्विवेलेंट पावर होता है वो सिंपली अब कर दो, पहले तो दोनों को जोड़ते तो P1 plus P2 होता, और फिर इसमें से एक फैक्टर घटाना पड़ता है P1 into P2 और उसमें D से मल्टीप्लाई कर देते हैं। इसका डेरिवेशन है but derivation is not that much relevant for you. तो आपको डायरेक्टली ये रिजल्ट याद रखना है कि पावर इक्विवेलेंट बराबर P1 plus P2 minus D times P1 P2 होता है। यहाँ से लिखोगे 1 बाई फोकल लेंथ का इक्विवेलेंट बराबर कितना हो जाता है, 1 बाई F1 हो जाता है प्लस 1 बाई F2 हो जाता है, माइनस कितना होता है D by F1 F2 होता है। 1 बाई एफ इक्विवेलेंट बराबर 1 by F1 plus 1 by F2 minus D by क्या हो जाता है F1 F2 हो जाता है। And from here you will get the value of equivalent focal length. तो दो lens कांटेक्ट में आता है, you can easily find the focal length of the combination. और ये जो दो lens है जो कांटेक्ट में हुए वो दरअसल में एक सिंगल lens की तरह बिहेव करना शुरू करते हैं। आगे देखते हैं, जैसे हमारे पास एक कॉम्बिनेशन दिया है, एक अरेंजमेंट दिया है, हम आपसे पूछ दें यहाँ कि find the focal length of the equivalent system. इसको बनाने के लिए हमें पता होना चाहिए कि फोकल लेंथ जो होता है 1/f का वैल्यू होता है, वो कितने के बराबर होता है, तो बराबर होता है म्यू माइनस 1 होता है, 1/r1 होता है, माइनस 1/r2 होता है। जहाँ तक इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स की बात है तो इसमें जो फोकल लेंथ होता है वो कॉन्वेक्स का पॉजिटिव होता है और कॉन्केव का क्या हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है। आप जानते होंगे इसके बारे में। तो अब क्या करना है, इसका हमको इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालना है। तो let's try calculating this value. इसको बोलते हैं फर्स्ट lens बोलते हैं, इसको बोलते हैं सेकेंड lens बोलते हैं, इसको थर्ड lens. अगर तीनों की फोकल लेंथ निकाल लेते हैं तो 1/f equivalent कितना हो जाएगा, ये सिंपली हो जाएगा इंडिविजुअल के फोकल लेंथ के रेसिप्रोकल के सम के बराबर 1/f1 plus 1/f2 plus 1/f3। सबसे पहले 1/f1 अगर हम निकालें तो f1 कितना हो जाएगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 3/2 दिया है और -1 करना है। R1 होता है फर्स्ट सरफेस का रेडियस जो कि पॉजिटिव होता है कॉन्वेक्स के केस में, तो ये रेडियस दिया है 10 सेंटीमीटर माइनस R2 negative होता है जो यहाँ पे कितना दिया है, ये भी 10 सेंटीमीटर दिया है दोनों का दोनों, तो ये हो जाएगा माइनस में 10 सेंटीमीटर। तो वैल्यू हो गया 3/2 माइनस 1 हो जाएगा 1/2 हो जाएगा और ये हो जाएगा 2/10 हो जाएगा। तो 1/f1 की वैल्यू कितनी आ गई मुझे, ये वैल्यू आ गया 1/10 सेंटीमीटर। आपको अगर डायरेक्टली फॉर्मूला याद होता तो उससे भी आप निकाल सकते थे, बट I assume कि एकदम बेसिक से फॉर्मूला भी रिवाइज हो जाएगा। दूसरा वाला जो फॉर्मूला है आपका, जो lens बना है, ये बना है कैसा, कॉन्वेक्स lens दिया है। इसे जरा देखेंगे तो इसका नेचर क्या दिया है, इसका कॉन्केव नेचर दिया हुआ है। तो कॉन्केव में R1 negative होगा, R2 positive हो जाएगा। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है 6/5 है, -1 दिया है। पहले सरफेस का रेडियस निगेटिव में हो जाएगा 10 सेंटीमीटर, माइनस दूसरे का पॉजिटिव में हो जाएगा 20 सेंटीमीटर। 6/5 माइनस 1 कितना होता है, 1/5 होता है, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा -3/20 हो जाएगा। This value is -3/20, तो इसे हम लिख सकते हैं -3/20 से 5 टाइम्स हो जाएगा 100। नेक्स्ट है आखिरी वाला हिस्सा है, थर्ड lens है, 1/f3 है, तो इसका म्यू कितना दिया है, इसका म्यू का वैल्यू है 8/5 है, माइनस में 1 दिया है। 1/r1 यानी कि फर्स्ट सरफेस का रेडियस कैसा है, 20 दिया, पॉजिटिव है, और सेकंड सरफेस दोनों ही इसमें दिया हुआ रेडियस 20 20 दिया है। तो 8/5 माइनस 1 कितना हो जाएगा, 3/5 हो जाएगा, और इंटू कितना हो जाएगा, 2/20 हो जाएगा। तो यहाँ से मेरा 1/f3 का वैल्यू आ जाता है 3 2 जा 6 डिवाइडेड बाई कितना हो जाता है, 100 आ जाता है। ओके, बहुत अच्छा। नाउ हमें चाहिए इक्विवेलेंट फोकल लेंथ, तो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ क्या करेंगे, 1/f equivalent सब 1/f1 plus 1/f2 plus 1/f3 है, इस तीनों ही टर्म को क्या करना है, हमें आपस में जोड़ देना है। तो 1/f1 यानी कि 1/10 सेंटीमीटर, 1/f2 यानी कि -3/100 और 1/f3 6/100, यानी कि सॉल्व करते हैं तो हो जाता है 1/10 हो जाता है, 6 माइनस 3 हो जाता है, प्लस हो जाता है 3 बाई कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हो जाएगा 100, तो 10 बाई इतना हो जाएगा, हाँ 3/100 हो जाएगा यहाँ पे।
तो ये जो वैल्यू आ गया मेरा 1/10 और प्लस कितना है 3/100, इसे सॉल्व करना है अगर, तो जब सॉल्व कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ये 1/10 6 - 3 हो गया, 3/100, तो एलसीएम इसका ले लो, कितना हो जाएगा आपका 100 हो जाएगा एलसीएम। और ये कितना है आपका 10 से होगा 10 टाइम्स तो हो जाएगा 10 प्लस में कितना है 3 है, that is equals to 13/100। तो value of F equivalent how much, ये वैल्यू है 100 डिवाइडेड बाई 13 सेंटीमीटर। तो आप देख सकते हो कि बहुत ही आसानी से हम सिंपल अप्रोच अपनाते हुए कैलकुलेशन अगर करें तो आंसर तक बहुत ही आसानी से हम पहुंच पाएंगे, ज़्यादा दिक्कत नहीं है। अगर आपने फंडामेंटली जो भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं उसको आपने सही तरीके से कवर किया है तो ये बहुत आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। उम्मीद करते हैं यहाँ तक बातें समझ में आ गई होगी। सोचा था सिल्वरिंग भी आज कंप्लीट करेंगे, बट जो सिल्वरिंग का पोर्शन है वो तो आज नहीं हो पाएगा, तो उसमें हम क्या करेंगे कि उसे अगले वाले जो टॉपिक होगा उसके साथ उसको फॉलो अप कर लेंगे। लेकिन जितने क्वेश्चंस हमने कराए हैं इन क्वेश्चंस को बैठ के आराम से आप दोबारा बनाइएगा जरूर। आपका जो क्वेश्चन सॉल्व करने का एबिलिटी है, सारे क्वेश्चन काफ़ी आसान है बट काफ़ी बेहतरीन तरीके से इन्हें अरेंज किए गए हैं, जो कि आपके न्यूमेरिकल सॉल्व करने की एबिलिटी है उसे इन्हेंस करने में बहुत ही मददगार होने वाला है। तो उम्मीद करते हैं बातें आपको समझ में आई होगी। कोई कन्फ्यूजन होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। Thank you for watching till the end. Will meet again. Until then, bye bye.